तो दोस्तों, ब्रह्मोस मिसाइलों को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन क्रूज मिसाइल के रूप में देखा जाता है और दोस्तों, ये जो मिसाइल है, ये भारत और रशिया के दोस्ती का भी एक बहुत बड़ा सिंबल है। और दोस्तों, ये मिसाइल इतना ताकतवर और इतना क्षमताशाली है कि कई सारे देश इन मिसाइलों को खरीदना चाहता है तो वहीं पे इन मिसाइलों के डर से भारत के दुश्मन देश भी थर थर कांपता है। पाकिस्तान तो इन मिसाइलों को सपनों में भी सोच के सहम जाता है, जबकि दूसरी तरफ़ अगर चाइना को देखा जाए तो चाइना का भी मानना है कि जो भारत के पास brahmos missile है, वही चाइना को लड़ाई के दरमियान सबसे अधिक नुकसान पहुंचाएगा। और दोस्तों, ऐसे में एक सवाल ये भी है कि एग्जैक्टली भारत के पास कितना brahmos missile हो सकता है। वैसे अगर देखा जाए तो इस तरीके का सवाल का जवाब कभी भी मिल नहीं सकता, क्योंकि कोई भी देश और कोई भी आर्म फोर्सेस अपने इस तरीके के सबसे ताकतवर तरीन और सबसे खुफिया हथियारों के एग्जैक्ट संख्या के बारे में जानकारी नहीं देगा। पर कई तरीके के मीडिया और कई तरीके के दुश्मन देशों के मीडिया में ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर लगातार चर्चा किया जाता है और उनके द्वारा भी अलग अलग तरीके के तथ्यों को रखते हुए अलग अलग संख्या को दर्शाया जाता है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि एग्जैक्टली भारत के पास कितना brahmos missile हो सकता है और ये भी जानेंगे कि दुश्मन देश मतलब चाइना और पाकिस्तान जैसा देश भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों को लेके क्या सोचता है और उनके मन में ब्रह्मोस मिसाइलों का कितना संख्या हो सकता है। अब तो संख्या के बारे में जानने से पहले चलिए थोड़ा जानते हैं कि भारत के जो दुश्मन देश है वो ब्रह्मोस मिसाइलों को लेके क्या सोच रखता है। बेसिकली दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये जो brahmos missile है ये भारत और रशिया के एक ज्वाइंट वेंचर है और इस ज्वाइंट वेंचर के अंतर्गत दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन मिसाइल को तैयार किया गया है। और दोस्तों, brahmos missile असल में दुनिया का पहला सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल भी है। इवन दोस्तों, हाइपरसोनिक मिसाइल तक बन जाने के बावजूद जो brahmos missile के प्रिसीजन और brahmos missile के जो एक्यूरेसी है उसे काउंटर करना फ़िलहाल दुनिया के किसी भी मिसाइल के लिए संभव नहीं हो पाया है। और दोस्तों, इन मिसाइलों के इन्हीं खास बातों के कारण भारत के जो दुश्मन देश है वो भी लगातार इन मिसाइलों के जानकारी को हासिल करना चाहता है और इसके लिए कई तरीके के हथकंडे अपनाया जाता है, जिनमें स्पाइंग भी शामिल है, इवन हनी ट्रैप भी शामिल है। अब दोस्तों, लगभग दो हफ़्ते पहले defence research and development organisation के एक साइंटिस्ट जो कि brahmos missile के प्रोग्राम में भी काम कर चुके हैं, उन्हें महाराष्ट्र एंटी टेररिज्म स्क्वाड के द्वारा गिरफ़्तार किया गया था। और दोस्तों, उनके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि brahmos missile के कुछ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन उनके द्वारा पाकिस्तान के इंटेलिजेंस agencies को शेयर किया गया। अब दोस्तों, इन्वेस्टिगेशन में यह भी पता चला है कि असल में पाकिस्तान के स्पाई एजेंसी मतलब आईएसआई से लिंक रखने वाले एक अधिकारी के द्वारा या फिर कहे तो एक महिला अधिकारी के द्वारा डीआरडीओ के इस वरिष्ठ साइंटिस्ट को हनी ट्रैप किया गया था और उनसे मिसाइलों को लेकर जो खुफिया जानकारी को हासिल करने का प्रयास किया गया था, उनमें असल में एग्जैक्टली भारत के पास कितना संख्या में brahmos missile है वो भी शामिल है। मतलब पाकिस्तान जैसे देश ये जानने का प्रयास कर रहा है कि भारत के पास कितना मिसाइल हो सकता है और लड़ाई के दरमियान भारत इन मिसाइलों को कितने समय तक इस्तेमाल कर सकता है। अब फ़िलहाल दोस्तों, पब्लिक फोरम में जितने जानकारी है उसके मुताबिक जो brahmos missile है वो इंडियन आर्म फोर्सेस के तीनों विंग मतलब इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के द्वारा ही इस्तेमाल किया जाता है।
और तीनों के बेड़े में ही काफी अच्छे खासे संख्या में ये मिसाइल है। जैसे कि अगर इंडियन आर्मी के बेड़े को देखा जाए तो इंडियन आर्मी के पास सरफेस टू सरफेस वेरिएंट है, तो वहीं पे इंडियन एयरफोर्स के पास एयर लॉन्च वेरिएंट और इंडियन नेवी के पास सरफेस टू शिप और शिप टू शिप वेरिएंट है। अब दोस्तों ये मिसाइल इतना खतरनाक है और इतना डरावना है कि इसका डर चाइनीज मीडिया में भी फैला रहता है और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान इन जानकारियों को अगर हासिल करता तो पाकिस्तान अवश्य इस जानकारी को चाइना के साथ शेयर करता। और दोस्तों मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कुछ महीने पहले चाइना के एक मीडिया हाउस के अंदर भी ब्रह्मोस मिसाइलों के संख्या को लेकर चर्चा किया गया था और दोस्तों तब चाइना के मीडिया के तरफ से क्लेम किया गया था कि भारत के पास कम से कम 14,000 brahmos Missile होगा। अब दोस्तों ये जो संख्या चाइना के तरफ से क्लेम किया गया है ये सच है या गलत है ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन इतने बड़े संख्या को जो चाइना के तरफ से कोट किया गया है ये अगर सच होता है तो इसके बारे में अगर पाकिस्तान और चाइना को जानकारी हासिल भी हो जाता है तब भी इस संख्या को काउंटर करना इन दोनों देशों के लिए पॉसिबल नहीं है। जबकि दूसरी तरफ अगर कोई कंफर्म रिपोर्ट के अंतर्गत चाइना और पाकिस्तान को यह पता चले कि भारत के पास 14,000 brahmos Missile है तो मेरा मानना यह है कि पाकिस्तान के वरिष्ठ अधिकारी और चाइना के जो वरिष्ठ अधिकारी जो मिलिट्री प्लान को आगे बढ़ाते हैं उन्हें तो अवश्य हार्ट अटैक आया होगा। हालांकि दोस्तों ये जो 14,000 ब्रह्मोस मिसाइलों का दावा चाइनीज मीडिया की तरफ से किया जा रहा है, इससे लेके जब कुछ एक्सपर्टों की तरफ से एनालिसिस किया गया तो उनका मानना है कि ये संख्या चाइना की तरफ से जो कोट किया गया है ये काफी अधिक है और भारत के पास इतना brahmos Missile नहीं है। बेसिकली दोस्तों एक्सपर्टों का ये कहना था कि असल में ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर चाइना हद से अधिक डरा हुआ है। वहीं पे दोस्तों मीडिया में ब्रह्मोस मिसाइलों के बारे में जो जानकारी है उसे एकत्रित करके एग्जैक्टली ब्रह्मोस मिसाइलों के संख्या को भी जानने का प्रयास किया गया है। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो ऐसे मीडिया रिपोर्टों में कभी भी ऑफिशियली ये नहीं कहा जाता है कि एग्जैक्टली कितने मिसाइलों को खरीदा गया या कितने मिसाइलों को खरीदा जा रहा है। मतलब इससे भी अगर डेटा को हासिल किया जाता है तब भी ये जो डेटा है ये परफेक्ट होगा या सच होगा ये नहीं कहा जा सकता। दोस्तों ऐसे ही डेटा को बेस करते हुए बताया जा रहा है कि सबसे पहले इंडियन एयरफोर्स के द्वारा साल 2012 में करीब करीब 200 ब्रह्मोस मिसाइलों के एयर लॉन्च वेरिएंटों को परचेस किया गया था, जिसका लागत था करीब करीब वन बिलियन डॉलर। 2020 में करीबन 18 सुखोई 30 एमकेआई एयरक्राफ्टों को ब्रह्मोस मिसाइलों से फिट किया गया है और उस दरमियान ही ये खबर आया था कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से और अतिरिक्त करीबन 200 यूनिट के ब्रह्मोस मिसाइलों को ब्रह्मोस एरोस्पेस से परचेस करने को लेकर इरादा बनाया गया है, जो कि शायद और 18 से 20 ऐसे सुखोई 30 एमकेआई एयरक्राफ्टों में लगाया जाए। हालांकि इसके अलावा अगर देखा जाए तो एक रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स करीबन 400 और brahmos Missile के नेक्स्ट जनरेशन वेरिएंट मतलब ब्रह्मोस एनजी को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है। अब नेवी को लेकर जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक नेवी के द्वारा साल 2023 के ही मार्च महीने में करीबन 200 ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदा गया है, जिसका लागत था 2.5 बिलियन डॉलर। हालांकि ये जो brahmos Missile है ये एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल है और बताया जा रहा है कि इसका रेंज करीब करीब 800 किलोमीटर तक होगा। जबकि दूसरी तरफ दोस्तों इन मिसाइलों को असल में नेवी के जहाजों में तैनात नहीं किया जाना है, बल्कि ये मिसाइल नेक्स्ट जनरेशन के long range coastal missile defence को लेके खरीदा जा रहा है। हालांकि इसके अलावा अगर देखा जाए तो नेवी के कई तरीके के बड़े जहाजों के ऊपर भी ब्रह्मोस मिसाइलों को लगाया गया है, लेकिन एग्जैक्टली इसका कितना संख्या है इसके बारे में जानकारी नहीं है। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि नेवी के बेड़े में ही सबसे पहले ब्रह्मोस मिसाइलों को शामिल किया गया था। और आर्मी को अगर देखा जाए तो आर्मी के रिपोर्ट के मुताबिक साल 2018 में बताया गया था कि आर्मी के द्वारा करीब करीब पांच रेजिमेंट ब्रह्मोस मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है और ऐसे रेजिमेंट में जनरली पैंसठ के आसपास मिसाइल रहता है। मतलब टोटल अगर आर्मी के बेड़े को देखा जाए तो आर्मी के पास 300 से साढ़े तीन सौ के संख्या में brahmos missile हो सकता है। और इन सभी संख्या को अगर जोड़ा जाता है तो ये कुल मिला के 2000 से भी अधिक नहीं होता है। हालांकि दोस्तों इन संख्या को हम किसी भी तरीके से एग्जैक्ट संख्या भी नहीं कह सकते, क्योंकि कोई भी देश अपने ऐसे घरेलू एक्विजिशन के बारे में जानकारी नहीं देता है। और दोस्तों घरेलू एक्विजिशन जो होता है उसके बारे में जानकारी हासिल कर पाना लगभग नामुमकिन होता है, क्योंकि ये कोई विदेशी कंपनियों के साथ डील नहीं होता है, बल्कि भारत के खुद के agencies के तरफ से निर्माण किया हुआ हथियार होता है, जो कि कितने संख्या में खरीदा जा रहा है, कितने पैसे में खरीदा जा रहा है, इसके बारे में किसी अन्य को बताने का आवश्यकता नहीं होता और इस कारण की वजह से इसके बारे में जानकारी पब्लिक होता भी नहीं है। एग्जाम्पल के रूप में अगर देख ले तो भारत के द्वारा फ्रांस से छत्तीस राफेल एयरक्राफ्टों को परचेस किया गया है और इसके बारे में फ्रांस के मीडिया, फ्रांस के कई तरीके के गवर्नमेंट के अधिकारी जानकारी रखते हैं। पर भारत के द्वारा अगर 73 तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के जगह में 100 एयरक्राफ्ट को परचेस किया जाता है तो भारत इसके बारे में ना किसी को जानकारी देगा और ना किसी को जानकारी देने के लिए मजबूर है। कुल मिला के दोस्तों स्वदेशी हथियारों का यही एक फायदा है कि ये कितने संख्या में बेड़े में है इसके बारे में दुश्मन को पता नहीं चलता है। लेकिन मेरा मानना यह है कि भारत के पास एक अच्छा खासा संख्या में brahmos missile होगा और इसी कारण के वजह से चाइना जैसे देश के मीडिया में भी इन मिसाइलों के संख्या को लेकर इतना अधिक चर्चा किया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों चाइना एक ऐसा देश है जो केवल मात्र अपना ही गुणगान करता है और अन्य देशों के क्षमताओं को हर समय नीचा करके दिखाता है। और ऐसे में अगर चाइना के द्वारा चौदह हजार के संख्या को कोट किया जा रहा है तो ऑब्वियसली चाइना को कहीं ना कहीं से अवश्य भनक लगा होगा कि भारत के पास एक बहुत बड़ा संख्या में brahmos missile हो सकता है। और दोस्तों शायद इन्हीं कारणों के वजह से मिसाइलों के क्षमता के बारे में जानने से अधिक इंटरेस्ट अब स्पाई agencies के लिए मिसाइलों के संख्या ही बना हुआ है और शायद इन्हीं कारणों के वजह से इतने मुश्किल टास्क, मतलब हनी ट्रैप जैसे मुश्किल टास्क का इस्तेमाल करके मिसाइल के टेक्नोलॉजी, मिसाइल के डिप्लॉयमेंट के एरिया या मिसाइल में किस तरीके के क्षमता का इस्तेमाल किया गया है उसको जांचा नहीं गया, बल्कि यही प्रयास किया गया कि भारत के पास मिसाइल कितना है उसे ही जाना जाए ताकि उसके खिलाफ एक तैयारी किया जा सके। और दोस्तों मेरा मानना यह है कि अगर भारत के पास चार से पांच हजार भी brahmos missile होगा तो इसके काउंटर चाइना या पाकिस्तान कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि ये जो मिसाइल है ये एक तरफ जहां पे अचूक है तो वहीं पे दूसरे तरफ मिसाइल डिफेंस सिस्टम के लिए भी इसे रोक पाना नामुमकिन है। मतलब हर बार एक मिसाइल दागा जाएगा तो वो एक टारगेट को अवश्य हिट करेगा। और दोस्तों चार से पांच हजार टारगेट लड़ाई के दरमियान अगर किसी देश का तबाह होता है तो उस देश के लिए लड़ाई लड़ पाना नामुमकिन ही होगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के पास चौदह हजार के आसपास brahmos missile हो सकता है या नहीं हो सकता, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।